अच्छा जी, तो पिछली वीडियोस में हमने A B C D four words हमने पढ़े थे और आज हम इससे अगले स्टार्ट कर रहे हैं। तो हमारे जो नेक्स्ट वर्ड है वो है ई। ठीक है जी। अब ई की जो pronunciation है वो सिर्फ इस तरीके से ही लिखी जाएगी कि ई ई। अब जो है कि वर्ड है मिसाल के तौर पे मीट, मीट। अब हम शॉर्ट फॉर्म में इसके लिखते हैं, इनके सेकंड फॉर्म जिसे हम कहते हैं वो मैट, मैट। अब देखें कि कुछ बच्चे यहाँ पे pronunciation में मिस्टेक ये करते हैं, वो कहते हैं कि मीट है तो मैट क्यों पढ़ा जा रहा है इसको, वहाँ पे ए आना चाहिए। नहीं, आप pronunciation को देखें कि जब ई की pronunciation ई आ रही है तो फिर वो मैट नहीं, वर्ड वही है रीड की तरह, फॉर्म वही रहेगी, रेड हम पढ़ देते हैं उसको, रीड रेड रेड। तो इसी वजह से जो मीट है मैट पढ़ेंगे। इस तरीके से एक वर्ड है यहाँ पे लिखा जाएगा कि बीट, बीट, बीट। अब देखिए यहाँ पे क्या बता क्या pronunciation है, बीट, बैट, बीट मारना, बीट, बैट। अब ये वाला वर्ड है। अब इस तरीके से अगर हम यूँ यही वर्ड लास्ट वाला हम लिखें कि बेड, अब देखिए बेड, बेड, वो बैड था, जो बी वाला हमने पढ़ा था वो बेड। अब ये ई साउंड दे रहा है यहाँ पे, देखें कि ई साउंड, तो जब ई साउंड होगी तो इस तरीके से लिखी जाएगी और डिक्शनरी के अंदर भी हमें, लुग़त के अंदर भी हमें इसी तरह के ही वर्ड मिलेंगे। तो ई के बाद है एफ़। अब ये एफ़ वर्ड है और ये सॉफ्ट साउंड होती है, सॉफ्ट, ये सॉफ्ट साउंड होती है और ये जैसे एफ़ है ये इसकी pronunciation भी एफ़ ही रहेगी। इस तरीके से लिखा जाएगा कि इस फिट, फिट। अभी देखिए फे की वर्ड आवाज़ दे रहा है, फिट, फिट। अब एक और वर्ड हमने पढ़ा होगा फैट। अब देखिए वहाँ पे एक ही साउंड दे रहा है ये फैट। अब देखिए कि जो आई है ये भी वॉवल है और ए भी वॉवल है, लेकिन साउंड चेंज हो गई आगे से। अब जैसे ही साउंड चेंज होती है तो आप वो आपकी मर्ज़ी है कि हम किस तरह से pronunciation प्रोनाउंस कर रहे हैं वर्ड को, लेकिन सही वर्ड जो कि सॉफ्ट साउंड है फिट, फैट, फिट, फैट, इस तरीके से ये वर्ड होगा। अब इस तरीके से जो नेक्स्ट वर्ड है जी। अब एक और वर्ड ही बल्कि यहाँ मैं लिख देता हूँ कि हमने पहले एफ़ के बाद आई डाला था और अब हम जो है ना वावल अगर स्टार्ट में लगा देते तो इफ़, बिल्कुल शॉर्ट साउंड। यहाँ पे फैट लॉन्ग साउंड है, लॉन्ग साउंड, हार्ड साउंड भी है ये फैट। और इस तरीके से अब जो इफ़ है बिल्कुल short, short one, short one sound हो गई ये वाली, तो ये इफ़ हो गया। और नेक्स्ट हमारा है जी, अब जी वाला वर्ड जो है अक्सर यही pronunciation इसकी आती है, इसी इसी की तरह बिल्कुल इस तरह हम छोटा सा जी डालेंगे और साथ में इस तरीके से ये बना देंगे, तो ये इसकी pronunciation होगी। अब जी से फेमस वर्ड वर्ब है गिव। गिव वोवल आ रहा है, जी के बाद वोवल, गिव गिव गिव। अब एक और वर्ड जिसे हम कहते हैं कि बड़ा ही इजी वर्ड है और बड़ा फेमस, गिफ्ट। अब गिफ्ट, अब देखिए यहाँ पे गिफ्ट गिफ्ट। अब इसी का ही अगर हम अगर नेक्स्ट फॉर्म लिखते हैं तो गिव गिव। अब देखिए यहाँ पर भी वावल है, यहाँ पर भी वावल है, यहाँ पर भी वावल है, लेकिन कॉन्सोनेंट मिलाकर इसको ना वॉइस चेंज कर रहे हैं, इनकी इनकी वॉइस चेंज हो रही है। ई एफ जी। अब इस तरीके से एच। अब वर्ड जैसे हमने पहले वाली वीडियो में पढ़ा था कि एच की साउंड क्या है, वर्ड एच नहीं एच है, तो एच बिल्कुल शॉर्ट साउंड हम लिखेंगे इस तरीके से, ये इस तरह से लिखी जाएगी इसकी साउंड। और एच। अब हैट, अब वर्ड से पढ़ा होगा hat, hat, hell, hell, H E double L. अब देखिए साथ के साथ जो मैंने आपको शुरू में ही बताए थे vowels A E I O U, वो साथ के साथ ही चल रहे हैं। और इस तरीके से कि hat, H A T hat, hell, hell. अब ये फोर वर्ड्स हो गए ई एफ जी एच। अब इन्हीं फोर वर्ड्स को आपने बार बार रिपीट करना है और इन्हें देखना है कि हाँ इनसे कौन कौन सी साउंड बन रही हैं और किस तरीके से बन रही हैं साउंड, और हर साउंड की आपने ना रिवीजन करनी है। जितनी ज़्यादा आप रिवीजन करेंगे उतनी ज़्यादा आपको जब बोलेंगे आप किसी भी स्पीकर के साथ, किसी भी नेटिव के साथ जब आप इंग्लिश बोल रहे होंगे तो ईज़िली वर्ड को प्रोनाउंस करने में कोई मुश्किल नहीं होगी। तो देखते रहें। और अच्छा, इस तरीके से हम एच की बात करें तो हैट, हेल, ये वाला वर्ड आ गया। तो दोबारा अगर हम जी की तरफ आते हैं तो यहाँ पे हमने ना गिव लिखा था, ये गाफ की आवाज़ दे रहा था, तो जी जो है ना वो जीम की आवाज़ भी देता है। जैसे हम कह सकते हैं कि जनरल, जनरल। अब देखें इसमें डबल वावल आएगा, जनरल के अंदर जब यहाँ जीम की आवाज़ दे रहा है डबल वावल आ रहा है इसके अंदर, जनरल। फिर एक और वर्ड है जनरेट, जनरेट, इस तरीके से। तो आप जो है ना इसे बार बार रिवीजन कीजिएगा ताकि ये क्लियर, ये पॉइंट्स क्लियर हों और नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह हम इससे आगे चलेंगे।